जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh, director platform education centre private limited Patna. Twitter campaign railway new vacancy 2023। आप देख रहे हैं कि पढ़ाई या लड़ाई 20 फरवरी 2023। हम लोग एक मीटिंग करके जितने भी यूट्यूब पर एक्टिव टीचर हैं, कोशिश तो रहा कि मैक्सिमम टीचर को एकजुट करने का, और सबों ने मिलकर एक निर्णय लिया कि चार साल प्लस लगभग अब हो चुका है, रेलवे अभी तक वैकेंसी नहीं दी है, और इस बीच में कितने सारे बच्चों का एज समाप्त हो गया, कितने बच्चों को आर्थिक परेशानी के कारण तैयारी छोड़ देना पड़ा इस इरेगुलरिटी के कारण। तो कई सारे मुद्दे हैं जिसको लेकर के एक Twitter Campaign रखा गया 20 फरवरी को, और इसका हैशटैग मंडे को लगभग तय हो जाएगा। अगले सप्ताह से, यानी लास्ट वीक 20 से पहले के वीक से आपका हैशटैग पर भी चर्चा होनी स्टार्ट हो जाएगी। इस वीडियो के दो पहलू हैं, एक तो इस पर हम चर्चा करेंगे, इसके मुद्दों पर चर्चा करेंगे और कोशिश करेंगे कि सारे बच्चों को एकजुट करके उस दिन व्यापक पैमाने पर महा आंदोलन का, ये महा Twitter Campaign का ये रूप ले पाए। और इस वीडियो के दूसरा पहलू ये है कि प्लेटफॉर्म के द्वारा एक शिक्षा पर एक विशेष अभियान अभी छेड़ा गया है और इस पूरे मंथ लगभग ये प्रोसेस हमारा चलता रहेगा। इसमें क्या है कि एकदम मिनिमम फी में हर बैच को दिया जा रहा है, चाहे आपका नॉन टेक सेक्शन का बैच हो, चाहे आपका ट्रेड से रिलेटेड बैच हो, चाहे engineering drawing से रिलेटेड बैच हो, चाहे फिर ट्रेड प्लस engineering drawing का बैच हो, basic science plus engineering drawing का बैच हो। तो दूसरा पहलू इसका ये है, एकदम मिनिमम फी में समझिए कि 70-80% लेस फी करके जितना हमारा फी है उससे रिलेटेड बैच दिया जा रहा है, जिससे कि दूर दराज में रहने वाले बच्चे भी, जो कि सुदूर देहात गांव में भी रहते हैं, जो कि इच्छा रखते हैं कि इस बार एएलपी टेक्नीशियन में, इस बार एसएससी में हमारा फाइनल सिलेक्शन कैसे हो या हम बेहतर तैयारी घर बैठे कैसे कर पाएँ, तो ऑनलाइन मोड में, इसके अलावा ऑफलाइन मोड में भी, उस पर भी हम चर्चा कर देंगे। तो दोनों मोड में काफ़ी छूट दे करके सभी बच्चों को एक मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया जा रहा है प्लेटफॉर्म के द्वारा मिनिमम फी के थ्रू। तो उस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन पहले इस वीडियो में जो अपना मेन उद्देश्य है उस पर चर्चा कर लिया जाए कि आखिर इस Twitter Campaign के कारण क्या है, क्यों जरूरत पर, पर, पड़ी है कि इस कैंपेन की। तो इसमें आगे जब हम बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते हैं तो इसमें देखिए प्रमुख मुद्दे क्या हैं, क्या है। सबसे पहला प्रमुख मुद्दा तो new VACANCY को लेकर है कि new VACANCY कब तक आना है, एज को लेकर के इशू है, आप देखेंगे कि चार साल लगभग गैप बीच में हो गया और जिसमें कि कोरोना का कारण बता करके तीन साल तो ऐसा ही चला गया। तो अभी जिस तरीके से एसएससी जीडी में तीन साल का एज का रिलैक्सेशन दिया गया तो एएलपी टेक्नीशियन या रेलवे की तैयारी करने वाले बच्चों को भी इसका लाभ मिलना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का एज इस बीच में समाप्त हुआ है। इसके बाद वेटिंग लिस्ट से रिलेटेड इशू है। वेटिंग लिस्ट से रिलेटेड इशू का मतलब ये हुआ, आप देखेंगे कि रेलवे ग्रुप डी अभी जो आपके सामने है या एनटीपीसी का भी बात करें, लेकिन सबसे ज़्यादा रेलवे ग्रुप डी के संदर्भ में हम ये कहना चाहेंगे कि आप पिछले रेलवे के ग्रुप डी के इतिहास पर जाएंगे, इससे पहले जो भी ग्रुप डी की वैकेंसियां आई है और उसका जो प्रोसेस पूरा किया गया है यानी ज्वाइनिंग तक, तो आप देखेंगे कि ज्वाइनिंग कराने के छः महीने से साल भर के अंदर तक लगभग 30 टू 40 परसेंट बच्चे ग्रुप डी का जॉब छोड़ते हैं। इसके पीछे कई सारे रीजंस होते हैं। एक तो गवर्नमेंट जॉब की लालसा में बहुत ऐसे बच्चे भी इसकी इसका फॉर्म भर देते हैं या फाइनली सिलेक्शन ले लेते हैं जिनको कि चूंकि ग्रुप डी का वर्क लोड थोड़ा ज़्यादा रहता है और वर्क थोड़ा सा टफ माना जाता है, तो उस वर्क के हिसाब से वो बच्चे अपने को वहाँ एडजस्ट नहीं कर पाते हैं और वो लगभग 10 टू 20 परसेंट स्टूडेंट खाली वर्क लोड के कारण बाद में इसको छोड़ते हैं जॉब को, और ऐसा हम लोग लगातार देखते आ रहे हैं। इसके बाद 10 से 20 परसेंट वैसे बच्चों में से आता है। अब जैसे बहुत सारे बच्चे का एसएससी में हो जाएगा, एसएससी में भी कई अलग अलग पोस्ट है, इसके अलावा रेलवे एनटीपीसी, इसके अलावा स्टेट लेवल की इतनी सारी वैकेंसियां हैं, उसमें सिलेक्शन हो जाएगा। किसी में सिलेक्शन दूसरे एग्जाम में होगा तो वो ग्रुप डी के जॉब को छोड़ता है। तो कुल मिला के 30 से 40 परसेंट ऐसे बच्चे हो जाते हैं जो कि छः महीने से साल भर के अंदर छोड़ते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अगर ऐसा होता है तो 30 से चालीस हजार सीट वैकेंट हो जाना है, क्योंकि एक लाख तीन हजार वैकेंसी है। तो आखिर इन्हीं बच्चों में से अगर 50 परसेंट वेटिंग दिया जाता तो इन्हीं बच्चों में से वो 40 परसेंट यानी चालीस हजार बच्चों को भरा जाता, तो कहीं ना कहीं चालीस हजार परिवार का फिर से दोबारा से उद्धार हो जाता अगर इस प्रोसेस में मुख्य धारा में बाद में भी आ पाते तो। लेकिन अभी चूंकि वेटिंग समाप्त कर दिया गया, रेलवे के द्वारा ये बताया जा रहा है कि हम सारे सीट को फुल कर देंगे। मानते हैं कि पहली बार रेलवे सारी सीट को फुल कर देगी, तो एक बार जो बच्चे वेरिफिकेशन में नहीं पहुंचेंगे, मेडिकल में छटेंगे, तो कट ऑफ को डाउन कर करके पहली बार भर देगी, हम इस बात को मानते हैं। लेकिन जो बाद में सीट वैकेंट होगा छः महीने साल भर के बाद, उसका क्या? ये एक गंभीर प्रश्न है।
इसके अलावा आप देखेंगे सबसे मुख्य मुद्दा एग्जाम कैलेंडर से रिलेटेड है। एग्जाम कैलेंडर जब एसएससी एग्जाम कैलेंडर दे सकती है, यूपीएससी एग्जाम कैलेंडर दे सकती है, स्टेट लेवल में भी अब जितनी भी एग्जाम्स होती है लगभग सभी एग्जाम कैलेंडर जारी कर रही है, तो रेलवे अपना एग्जाम कैलेंडर क्यों नहीं जारी कर सकती है? अब तो ऐसा भी हो गया कि group d को ग्रुप सी के अंतर्गत लेके ले आया गया। अब तो एक संभावनाएं बढ़ गई है, अब रेलवे को बहुत परेशानी नहीं होगी एग्जाम कैलेंडर को देने में, लेकिन अपने से रेलवे कुछ नहीं करेगी, ये बात आपको मान ले, लेना पड़ेगा। क्योंकि जब तक लगातार आप अपनी आवाज़ को बुलंद नहीं करते रहेंगे, जब तक अपने हक की मांग नहीं करते रहेंगे, जब तक आप लगातार कैंपेन के माध्यम से, Twitter Campaign के माध्यम से अपनी बात को संबंधित अधिकारी, संबंधित महकमे, संबंधित विभाग तक नहीं पहुंचा पाएंगे, तो हमको उम्मीद नहीं है कि आपकी बातों को मानी जाएगी या आपकी बातों पर गौर की जाएगी। इसीलिए अभी चार साल प्लस हो गया है railway new vacancy को लेकर के। कुछ दिन पहले दो बार Twitter Campaign किया जा चुका है, जिसमें कि एक बार साढ़े छह लाख बच्चे भाग लिए थे, एक बार साढ़े तीन लाख बच्चे भाग लिए थे। अब सवाल उठता है कि जहां सवा करोड़ बच्चे फॉर्म भरते हैं, वहां साढ़े छह लाख बच्चे ही Twitter Campaign में क्यों भाग लेंगे? आखिर ये किसी पर्टिकुलर बच्चों की समस्या नहीं है, ये ओवरऑल सारे बच्चों की समस्या है। किसी न किसी रूप में सारे बच्चे इससे प्रभावित होते हैं। इसीलिए हम इसमें लिखे हैं कि पढ़ाई और लड़ाई दोनों साथ साथ वाली बात, कि आप पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि वैकेंसी का जो पोजीशन है जुलाई अगस्त के बाद कभी भी वैकेंसी दे सकती है। उससे पहले तो पर्सनली हमको उम्मीद नहीं है, अगर वो पहले दे देती है तो इससे बेहतर बातें क्या हो सकती है। लेकिन जब भी वैकेंसी आएगी तो आप समझ लीजिए उसके तीन महीने के बाद, चार महीने के बाद एग्जाम हो जाएगा, इसलिए आपके पास बहुत ज़्यादा समय मिल नहीं पाएगा। और कंपटीशन लेवल लगातार बढ़ता जा रहा है, कम से कम 45 से 50 लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे, क्योंकि पिछले बार 38 से 40 लाख बच्चे फॉर्म भरे थे, 15-20 परसेंट तो इस बीच में भर बढ़ ही जाना है। तो आप समझ सकते हैं कि जब कंपटीशन लेवल इतना टफ है तो अचानक तीन महीना चार महीने में आप बहुत बड़ा तीर नहीं मार लीजिएगा, आपको पहले से प्रिपेयर रहना ही पड़ेगा। आप जिस भी परिस्थिति को, जैसे भी अपनी परिस्थिति को अनुकूल बनाएं, लेकिन लगातार मेहनत आपको करना पड़ेगा। तो हमारा ये कहना है कि पढ़ाई और लड़ाई साथ साथ वाली बात, तो आप खुद उस कैंपेन में जो 20 फरवरी को कैंपेन होगा 11 बजे से, जिसका हैशटैग अगले सप्ताह डिसाइड होगा, आप तो एक खुद भाग लें और अपने साथी संगी को भी बढ़ चढ़ करके इसमें भाग लेने के लिए बोलें। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस भी टीचर से आप जुड़े हुए हों, निश्चित रूप से किसी न किसी टीचर से आपका लगाव होगा या जुड़े हुए होंगे, सभी से आप काइंडली रिक्वेस्ट कीजिए कि आपके हित में, छात्रों के हित में वो टीचर आपको सपोर्ट करे और इस मुहिम का एक हिस्सा बने और इस मुहिम का हिस्सा बन करके इस Twitter Campaign को सफल बनाने के लिए प्रयासरत रहें, जिससे कि लाखों की संख्या में कम से कम पचासों लाख प्लस बच्चे ट्वीट कर पाए, जिससे कि आपकी बात मंत्रालय तक पहुंच पाए। अगर यहां पर अगर आपका दिक्कत रह जाएगा तो निश्चित रूप से अगर यहां पर कमी रह जाएगी तो आपका ये सफल नहीं होना है। जब मन होगा तभी railway vacancy देगी, नहीं तो हो सकता है कि रेलवे थोड़ा पहले वैकेंसी दे दे। और जहां तक वैकेंसी का सवाल है, हो सकता है कि एएलपी टेक्नीशियन पहले दे, हो सकता है कि जेई सीनियर सेक्शन इंजीनियर पहले दे, हो सकता है कि आपका RPF SI पहले दे। तो कोई भी वैकेंसी आगे पीछे आ सकती है, लेकिन यकीन मानिए कि करीब डेढ़ लाख प्लस वैकेंसी ओवरऑल सब मिला करके आ सकती है, जिसमें पचहत्तर हजार वैकेंसी पहले आपका ALP technician, JE senior section engineer मिला करके दे सकती है। अब इसके दूसरे पहलू पर आते हैं, जो कि ये हम बताएं कि शिक्षा का अभियान यानी कि गरीबों तक या जो कि एकदम मजबूर बच्चे हैं, जो कि आर्थिक रूप से एकदम परेशान हैं, वो भी इस पढ़ाई में भागीदार बन पाए, वो भी एल पी टेक्नीशियन के, के लिए जो तैयारी करेंगे वो भी कंपटीशन में बने रहें, उसके लिए एकदम मिनिमम फी में बैच जो लॉन्च किया जा रहा है, इसके बारे में आपको जरूर सुननी चाहिए। और ये चौदह फरवरी तक ये आपका ऑफर रहेगा, इसको आप जरूर एक बार देखें। हम पूरा डिटेल इसका कर देते हैं, जैसे कि course name, original price, offer price, platform trade course महाधमाका ऑफर। इसमें क्या है, फीटर प्लस engineering drawing, जिसका कि पहले से फी कम करके नौ सौ निन्यानवे हम किए हुए थे, उसमें 50% हम ऑफ किए, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपया में आपका फीटर ट्रेड भी हो जाएगा, साथ में engineering drawing भी हो जाएगा। और ये बैच छह महीने प्लस चलेंगे और समझ लीजिए कि एक साल का इसमें वैलिडिटी दिया जाएगा। इससे पचास रुपया पर मंथ से भी आपका कम पड़ा, आप ऐसा समझ सकते हैं कि इससे कम क्या हो सकता है। ELECTRICIAN प्लस ENGINEERING DRAWING, इसका भी चार सौ निन्यानवे यानी fifty percent off. Electronics mechanic plus engineering drawing चार सौ निन्यानवे, diesel mechanic plus engineering drawing चार सौ निन्यानवे। इसके अलावा वायरमैन, एमआरएसी और अन्य भी जो ट्रेड बच रहे हैं मुख्य मुख्य ट्रेड, उसका भी बैच द platform ऐप को आप डाउनलोड कर लेंगे, वहां रजिस्टर्ड हो जाएंगे, सारे बैचेज आपको मिल जाएगी। इसके अलावे जो सिर्फ बच्चे engineering drawing छोड़ करके सिर्फ ट्रेड पढ़ना चाहते हैं तो वो उनके लिए और एक विशेष ऑफर है, उसको जरूर आप देखेंगे। अगर सिर्फ ट्रेड पढ़ना चाहते हैं।
तो इसमें क्या है कि आप fitter, electrician, electronics mechanic, diesel में कोई भी ट्रेड हो, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में। आप समझ लीजिए कि दो सौ निन्यानवे रुपये में पूरा का पूरा ट्रेड, कोई भी आपका ट्रेड हो, छह महीने तक चलना है। आप समझ लीजिए कि पर मंथ कितना कॉस्ट पड़ा, क्या इससे कम में संभव है। इसमें आपको पीडीएफ, पूरा नोट्स, मैक्सिमम ELECTRICIAN में और फीटर में तो बहुत चीज़ ब्रैकेट में बाइलिंगुअल टाइप का भी लिखा हुआ रहेगा, पूरा नोट्स एकदम बेहतरीन तरीके से बनाया हुआ रहेगा, बीच बीच में टेस्ट वगैरह हर चीज़ का प्रावधान है जो एक बेहतर क्लास के लिए जरूरी है, वो सब चीज़ आपको मिलेगा। और इसका डेमो वीडियो भी आप Navin Kumar Singh चैनल या प्लेटफॉर्म एजुकेशन सेंटर चैनल या platform coaching पटना चैनल पर आप ढूंढेंगे, इसका डेमो भी हम लोड करा देंगे। और यकीन मानिए, अगर मेरे पर विश्वास है तो जो भी क्लासेस अभी हम दे रहे हैं एकदम बेस्ट फैकल्टी के साथ और बेस्ट कंटेंट के साथ एकदम बेहतरीन क्लास आपको मिलेगा। थोड़ा सा भी आपको नहीं लगेगा कि कहीं, कहीं ना कहीं मेरे साथ धोखा हुआ है। हंड्रेड परसेंट इससे बेनिफिट आपको मिलेगा। इसके अलावा भी एक ऑफर हम इससे पहले भी बेसिक साइंस और engineering drawing का मात्र दो सौ निन्यानवे रुपया में दोनों सब्जेक्ट का दिए हुए थे, फिर उसको कुछ दिन के लिए हम ओपन कर दिए हैं। बेसिक साइंस engineering drawing का मतलब है उसमें हम फिजिक्स भी पढ़ाएंगे, केमिस्ट्री भी पढ़ाएंगे, बायो भी पढ़ाएंगे और इसके अलावा engineering drawing भी होगा मात्र दो सौ निन्यानवे में। अब इससे सस्ता आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या चीज़ हो सकती है। इसलिए जिन बच्चों को भी, और इसके अलावा एक बात और बता देना चाहते हैं कि नॉन टेक सेक्शन खास करके मैथ रीजनिंग साइंस का भी एक से दो दिन में आपको उसका डिटेल ऑफर मिल जाएगा। एकदम मिनिमम फी में नॉन टेक सेक्शन भी आपको मिल जाएगा पूरा का पूरा, और एकदम FOUNDATION लेवल से जो कि नॉन टेक सेक्शन आठ महीने तक चलेगा, तीन घंटा से चार घंटा डेली उसका क्लास चलेगा नॉन टेक सेक्शन का भी। तो आप समझ सकते हैं कि एकदम मिनिमम फी संभव नहीं है। और जो बच्चे पटना आकर के तैयारी करना चाहते हैं तो वो ऑफलाइन मोड में भी हर बैच का 40% फी कम किया गया है। जहां पर साढ़े दस हजार रुपया हमारा नॉन टेक का लगता था, मात्र पैंसठ सौ रुपया अभी लगेगा। और नॉन टेक प्लस आपका ट्रेड प्लस engineering drawing मिला के मात्र अभी आपको पचासी सौ रुपया लगेगा, जो कि आठ से नौ महीने का कोर्स होगा। चौदह टीचर मिल करके पूरा सिलेबस पढ़ाएंगे मात्र पचासी सौ रुपया में ऑफलाइन मोड में। आप समझ सकते हैं कि इससे सस्ता क्या संभव है, चार से पाँच घंटे का डेली क्लास होना है। तो आ, आप भी इस मुहिम का हिस्सा पर हैं। अगर आपको ज़रूरत है तो आप ज़रूर the platform ऐप को डाउनलोड करके या पटना आना चाहते हैं तो यहाँ आकर के हमारा सेंटर जो है मुसल्लहपुर हाट पटना में स्थित है। आप गूगल से भी सर्च कर सकते हैं, जैसे भी आपको सुविधा मिले आप उस हिसाब से इसका लाभ उठा सकते हैं। इस वीडियो में हम इतना ही रखेंगे। धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। और नॉन टेक का भी जल्द ही हम वीडियो बनाएंगे। धन्यवाद।